नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
निजी क्षेत्र में स्थानीय को नौकरी देने के मामले में राज्य सरकार ने 18 कंपनियों पर लगाया जुर्माना। निजी क्षेत्र में चालीस हजार तक की नौकरी में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को बहाल किए जाने के मामले में राज्य सरकार ने कोडरमा के 18 कंपनियों पर पच्चीस पच्चीस हजार रुपये जुर्माना लगाया है। इन कंपनियों ने विधानसभा से नियुक्त संबंधी कानून पास होने के तीन महीने के बाद भी श्रम विभाग के पोर्टल पर अपना निबंधन नहीं कराया था। बता दें, जिले के उपायुक्त ने इन कंपनियों को चिन्हित कर दंड किया है। राज्य के दूसरे किसी जिले से कंपनियों को फाइन नहीं लगाया गया। वहीं राज्य के विभिन्न जिलों के दो सौ अड़सठ कंपनियों को इस मामले में नोटिस भेजा गया। पूरे मामले में कोडरमा के उपायुक्त सबसे तेज कार्रवाई करते हुए इकतीस कंपनियों को नोटिस भी भेजा है। इनसे पूछा गया है कि अब तक श्रम विभाग के पोर्टल पर कंपनियां यानी नियोक्ता ने निबंधन क्यों नहीं कराया। बता दें, गिरिडीह में सबसे अधिक छियासी कंपनियों को नोटिस भेजा गया है। Jharkhand में सर्पदंश से 45 से ज़्यादा मौत, मुख्यमंत्री ने चिकित्सकों पर कार्रवाई के निर्देश दिए। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मानसून में सर्पदंश से 45 से अधिक लोगों की मौत होने पर गहरी चिंता जताई है। स्वास्थ्य एवं कल्याण विभाग की समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा, बारिश के शुरू होते ही सर्पदंश के कई मामले सामने आ रहे हैं। मैंने पहले ही सभी अस्पतालों में सर्पदंश के मरीजों के इलाज और दवा की पुख्ता व्यवस्था करने का निर्देश दिया था, लेकिन फिर भी अब तक सर्पदंश से 45 से ज़्यादा मौत की बातें सामने आ चुकी है। यह चिंताजनक है। उन्होंने विभाग को कहा है कि जहां सर्पदंश से मौत हुई है, वहां के संबंधित चिकित्सकों को कारण बताओ नोटिस जारी किया जाए। पलामू में डोभा में डूबने से चार छात्राओं की मौत। पलामू जिले के रामगढ़ थाना क्षेत्र के सरजा गांव के एक सरकारी स्कूल की चार छात्राओं की डोभा में डूबने से मौत हो गई। घटना गुरुवार शाम की है। सभी छात्राओं की उम्र आठ से लेकर दस साल के बीच बताई जा रही है। सभी शवों को डोभा से बाहर निकाल लिया गया। इनकी पहचान सलमी टोपनो, छाया कुमारी, आराधना कुमारी व पूजा के रूप में हुई है। बता दें, सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने चारों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भेज दिया। मौके पर पहुंचे थाना प्रभारी प्रभात रंजन राय स्कूल प्रबंधन व बच्चियों के स्वजनों से घटना की जानकारी लेने के बाद मामले की छानबीन में जुट गए। घटना के बाद से पूरे गांव में मातम का माहौल है। पारा शिक्षकों को ईपीएफओ का लाभ दिलाने की कोशिश। राज्य में कार्यरत तिरसठ हजार पारा शिक्षकों को कर्मचारी भविष्य निधि का लाभ देने का मामला फिलहाल लंबित है। तत्कालीन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसे लेकर प्रस्ताव कैबिनेट में लाने की स्वीकृति प्रदान कर दी है।
अब इस पर वित्त सचिव से रिपोर्ट मांगी गई। वित्त सचिव को अन्य विभागों की स्थिति का आकलन करते हुए अपना प्रतिवेदन देने को कहा गया ताकि पारा शिक्षकों एवं कर्मियों को ईपीएफओ का लाभ देने के प्रस्ताव पर उचित निर्णय लिया जा सके। बता दें, पारा शिक्षकों की बहुप्रतीक्षित मांग को देखते हुए Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने पारा शिक्षकों के अलावा बीआरपी, सीआरपी तथा कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय के शिक्षकों एवं शिक्षकेतर कर्मियों को ईपीएफओ का लाभ देने का प्रस्ताव तैयार कर लिया था। गुमला में नर्सों ने टेंपू में ही कराया सुरक्षित प्रसव। अस्पताल प्रबंधन व नर्सों की सजगता से गुरुवार को एक जच्चा बच्चा की जान बच गई है। बता दें, प्रसव पीड़ा होने पर अंतिम क्षण में एक महिला को टेंपू में बैठाकर सदर अस्पताल लाया गया। अस्पताल से कुछ दूर पहले महिला का टेंपू में ही प्रसव होने लगा। टेंपू जैसे अस्पताल कैंपस तक पहुंचा तो नर्सों ने टेंपू में ही महिला का प्रसव कराते हुए उसका इलाज किया। बता दें, प्रसव के बाद महिला व बच्चा दोनों ठीक हैं। जानकारी के अनुसार सदर अस्पताल गुमला के मुख्य गेट पर साई टांगर टोली लोदाम निवासी मिनहाज बीबी का प्रसव टेंपू में हो गया। प्रसव होने की सूचना मिलने पर नर्सों ने टेंपू में ही इलाज कर जच्चा बच्चा को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनका उपचार जारी है। देवघर में कांवरियों से मारपीट कर नगद समेत कई सामानों की चोरी। कांवरिया पथ स्थित रिखिया थाना क्षेत्र के बारा में बने अस्थायी होटल व आवासन स्थल पर बुधवार की रात पटना जिले के कुछ कांवरियों ठहरे थे। अचानक देर रात करीब तीन बजे वहां ठहरे कांवरियों के साथ दो लोगों ने आकर मारपीट शुरू कर दी। इस दौरान एक कांवरियों का मोबाइल व हैंडबैग में रखे चार हजार रुपये की चोरी कर लिए। घटना के दौरान मौके पर पुलिस पहुंची और घटना में संलिप्तता बारा निवासी चिंतामणि महतो व उसके बेटे सोनू को गिरफ्तार किया। बता दें, गिरफ्तार चिंतामणि के पास से पुलिस ने चुराए हुए चार हजार रुपये बरामद कर लिया है। घटना को लेकर बिहार के पटना जिले से सोन गोपालपुर निवासी कंवरिया प्रीतम कुमार की शिकायत पर रिखिया थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। 2016 के बाद बीएड और डीएलएड करने वाले दो लाख अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती से होंगे वंचित। Jharkhand राज्य के बाहर से बीएड डीएलएड करने वाले करीब दो लाख से अधिक छात्र छात्राओं को सहायक आचार्यों की नियुक्ति में शामिल होने का मौका नहीं मिलेगा। ये अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकेंगे। बता दें, ये वैसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने 2016 के बाद बीएड व डीएलएड की डिग्री ली है। इन अभ्यर्थियों के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित नहीं की गई, जिससे नई नियुक्ति प्रक्रिया में ये शामिल नहीं हो पाएंगे। ऐसे में बीएड डिग्री धारी छात्र छात्राएं न्यायालय का दरवाजा खटखटाने की तैयारी कर रहे हैं। बता दें, Jharkhand में बीएड कॉलेजों की संख्या 135 है। हर साल यहां पर 100 छात्र छात्राओं का नामांकन होता है। ऐसे में इन कॉलेजों से करीब हर साल तेरह हजार से अधिक छात्र छात्राएं पास होकर निकलते हैं।
मंत्री आलमगीर आलम का वाहन दुर्घटनाग्रस्त। सूबे के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम का वाहन गुरुवार की रात कतरास थाना क्षेत्र में फोर लेन सड़क पर गौशाला पुल के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गया। घटना में मंत्री बाल बाल बचे। हादसा रात साढ़े सात बजे का है। मंत्री के काफिले में शामिल हवलदार निर्मल लकड़ा ने बताया कि उनकी एस्कॉर्ट कर रही गाड़ी मंत्री के वाहन के पीछे चल रही थी। इस बीच गौशाला पुल पर पानी जमा होने के कारण मंत्री की गाड़ी के चालक ने रफ्तार कम की। इसी क्रम में उनकी गाड़ी से टकराव हो गई। वहीं हादसे में दोनों वाहन क्षतिग्रस्त हो गए हैं। टक्कर में मंत्री को आंशिक चोट आई है, जबकि एक एएसआई व एक हवलदार कतरास के निजी अस्पताल में भर्ती हैं। Ranchi के कारोबारी से अड़सठ लाख ठगने वाला दिल्ली से गिरफ्तार। राजधानी Ranchi के एक बड़े कारोबारी से अड़सठ लाख की ठगी करने वाले व्यक्ति को दिल्ली से गिरफ्तार कर लिया गया है। शुक्रवार सुबह Ranchi पुलिस की टीम ने विशाल कुमार पांडे नाम से शख्स को दिल्ली पुलिस की मदद से गिरफ्तार किया गया। विशाल कुमार पांडे के खिलाफ Ranchi के कारोबारी अजय कुमार सिंह ने पंडरा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। पूरा मामला साल 2021 का है। Ranchi में कारोबार करने वाले अजय सिंह से विशाल कुमार पांडे ने रेलवे में ठेके के नाम पर अड़सठ लाख रुपए की ठगी कर ली थी। साथ ही मिलकर ठेकेदारी करने का दावा करने वाले अजय सिंह को जब पता चला कि विशाल कुमार पांडे ने उनसे ठगी की तो वह अपने पैसे वापस मांगने लगे, लेकिन विशाल कुमार पांडे हर बार कोई न कोई बहाना बनाता रहा। अमन श्रीवास्तव गिरोह के दो अपराधी 50 लाख के साथ गिरफ्तार। Jharkhand एटीएस ने अमन श्रीवास्तव गिरोह को तगड़ी आर्थिक चोट दी है। बता दें, अमन श्रीवास्तव गिरोह के खिलाफ कार्रवाई करते हुए एटीएस ने दो अपराधियों को दबोचा है। ये दोनों श्रीवास्तव गिरोह से ताल्लुक रखते हैं। दोनों के पास से 50 लाख नकद बरामद भी किए गए। इसको लेकर एटीएस की छापेमारी जारी है। अमन श्रीवास्तव गिरोह के दोनों गुर्गे राजधानी के एक बड़े कारोबारी से रंगदारी के पैसे वसूल कर पतरातू जा रहे थे। इसी दौरान एटीएस ने उन्हें दबोच लिया। बता दें, संगठित अपराधी गिरोहों के खिलाफ जोरदार कार्रवाई में जुटी एटीएस को यह सूचना मिली थी कि जेल में बंद रहने के बावजूद अमन श्रीवास्तव गिरोह करोड़ों रुपए रंगदारी के जरिए वसूल रहा है। कोल्हान से नक्सलियों का सफाया के लिए जुटी पुलिस। कोल्हान में नक्सलियों पर शिकंजा कसने के लिए पुलिस लगातार अभियान चला रही है। पुलिस ने गुरुवार को एक करोड़ के इनामी असीम मंडल, हार्डकोर नक्सली सागर सिंह उर्फ बीरेन सिंह उर्फ फौजी सिंह उर्फ राम सिंह, राम प्रसाद मरांडी उर्फ सचिन उर्फ महादेव और मदन महतो उर्फ शंकर के घर पर इश्तेहार चिपकाया। न्यायालय से जारी आदेश की कॉपी साटी गई। बता दें, गालूडीह पुलिस गुरुवार को पश्चिम बंगाल के पश्चिम मेदिनीपुर जिला स्थित चंद्रकोना थाना के फूलचक गांव पहुंची। यहां प्रमुख नक्सली नेता असीम मंडल के घर पर ढोल नगाड़ा बजाकर इश्तेहार साटा। पुलिस ने बताया कि गालूडीह थाना कांड संख्या जीरो सात सत्रह और उन्नीस बाईस सत्रह के तहत असीम मंडल प्राथमिक अभियुक्त है।
ईडी ने छवि रंजन सहित 16 आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की अनुशंसा की। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने अवैध खनन और सेना की जमीन खरीद बिक्री के मामले में जांच के दौरान मिले तथ्यों को राज्य सरकार के साथ साझा किया। साथ ही ललिता कुमारी बनाम उत्तर प्रदेश के मामले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दोषी व्यक्तियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने के निर्देश दिए गए आदेश के आलोक में प्राथमिकी दर्ज करने का अनुरोध किया। बता दें, पीएमएलए की धारा छियासठ दो के तहत ईडी द्वारा साझा की गई सूचनाओं के मद्देनजर कुल चौदह आरोपियों और दो कंपनियों पर प्राथमिकी दर्ज करने की बाध्यता सरकार पर है। ईडी द्वारा अवैध खनन के मामले में साझा की गई सूचना के आलोक में पंकज मिश्रा, प्रेम प्रकाश, बच्चू यादव और पशुपतिनाथ के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जानी है। सेना के कब्जे वाली जमीन जगत बंधु टी एस्टेट द्वारा की गई खरीद और दस्तावेज में जालसाजी के मामले में दस आरोपियों और दो कंपनियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जानी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.